उस एंबुलेंस में सैटेलाइट फोन है, उस एंबुलेंस को बुलेट प्रूफ कराया गया है। अंजना ओम कश्यप जी, मैं आपको ही जज मान लेता हूँ। आप जरा अपने अपने सूत्रों से जा, नहीं, इस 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 प्रश्न के लिए अब भागिए मत, भागिए मत।
अरे सर, जज मानने की जरूरत नहीं है, जज मानने की जरूरत नहीं है। मासूमियत इतनी जो आप दिखा रहे हैं, मुझे बस इतना समझा दीजिए कि जब मैं पंजाब पर आपसे सवाल पूछती हूं आप जवाब नहीं देते हैं।
इस
पंजाब में मामूली केस में अगर वाकई जिस तरह के आप उन, उनकी तस्वीर बना रहे हैं रॉबिन हुड वाली, जो बार बार आप लोग भी माहौल बनाते रहते हैं, सवाल तो यह है ना कि क्यों फिर भागते फिर रहे थे? आखिर क्यों सुप्रीम कोर्ट के हस्तक्षेप के बाद अपराधी को लाना पड़ रहा है उस जगह पर जहाँ पर कई मामले इंसाफ का इंतजार कर रहे हैं, कई परिवार इंसाफ का इंतजार कर रहे हैं? अफजल जी, जज क्या आप मुझे बनाइएगा? हम तो बस ये चाह रहे हैं कि आपकी साइड ऑफ स्टोरी भी आए, हर स्टोरी में हम दोनों पक्ष दिखाते हैं। आप सवालों का सामना कीजिए ना, बताइए ना पंजाब में रहने के क्या जरूरत थी, बेल तक मूव नहीं किया, इस पर आप जवाब ही नहीं दे रहे।
आप क्यों घबरा रही हैं? जो लोग आपको ये प्रश्न बता रहे हैं पूछने के लिए, हो सकता है मेरी स्ट्रेटजी हो, मैं नहीं बताऊँगा आपको। हो सकता है मेरी स्ट्रेटजी हो, मैं नहीं बताऊँगा आपको।
ठीक है, विक्टिम कार्ड खेलिएगा,
क्या हम अपना बचाव करने का अधिकार खो चुके हैं? हम अपना बचाव करने का अधिकार खो चुके हैं।
विक्टिम कार्ड खेलिएगा।
किसी के विरुद्ध दस मुकदमे हैं, वो पहले वो देखेगा कि किस मुकदमे में हमें बेल हो चुकी है, किस मुकदमे में हमें बेल लेनी है, किस मुकदमे का हमारा ट्रायल होना है।
अरे सर इतना बता दीजिए ना, यूपी से डर क्यों लगता है?
यह वकील रणनीति तय करेगा, यह हम और आप बहस करके क्या करेंगे?
यूपी में डर क्यों लगता है? यूपी में डर क्यों लगता है?
आपको यह बता दें, हमने आपको पहले ही कहा कि आप बड़ी विख्यात पत्रकार हैं, हम aaj tak चैनल को और आपको ही जज मान लेते हैं और आप ही उस मुकदमे का ट्रायल कर लीजिए।
ये चलिए ये बताइए, ये बताइए Munna Bajrangi से क्या रिश्ता है? फिर आप वहीं पर घूम फिर कर आ रहे हैं। नहीं नहीं, ये ये फिर आप गलत ट्विस्ट देने की कोशिश कर रहे हैं, ये फिर आप विक्टिम कार्ड खेल रहे हैं बार बार। मैं तो पूछ रही हूं यूपी में डर क्यों लगता है? क्यों Munna Bajrangi से क्या रिश्ता है सर? कृष्णानंद राय के मामले में भी इंसाफ का इंतजार, आखिर डर क्यों लग रहा है यूपी में? यूपी में आने से क्यों बचने की कोशिश कर रहे थे? क्यों पंजाब की जेल पसंद आ रही थी? क्यों दो, दो साल तक बेल मूव नहीं किया?
हम आपको जज मान लेते हैं, आप करिए ना, आ, आप फैसला सुना दीजिए, हम आपको जज मानते हैं।
फिर वही, फिर वही, फिर वही।
आप हमको अपनी सफाई तो सुनाने का मौका देंगी। मान आप कृष्ण तो सुनिए, मा, मान सुनिए, Munna Bajrangi को अक्यूज था, को अक्यूज था माननीय कृष्णानंद राय विधायक मोहम्मदाबाद के मर्डर केस का।
सर इंसाफ तो कोर्ट को करना है।
उनकी पत्नी ने माननीय सर्वोच्च न्यायालय में यह याचिका दाखिल की कि इनका इस मुकदमे का ट्रायल उत्तर प्रदेश में न हो, इसका ट्रायल दिल्ली में किया जाए। सर्वोच्च न्यायालय ने सुनवाई के पश्चात इसी तरह से 2013 में आर्डर किया, अलका राय की याचिका पर आर्डर किया कि मुकदमे का ट्रायल दिल्ली में किया जाए और सीबीआई कोर्ट दिल्ली के लिए मुकदमा ट्रांसफर हो गया। अब सीबीआई कोर्ट के जज ने Rouse Avenue special court CBI में इस मुकदमे का परीक्षण हुआ और 3 जुलाई 2019 को 3 जुलाई 2019 को उस कोर्ट ने सभी को आरोप मुक्त करके बरी कर दिया। आपको नहीं पच रहा, श्रीमती अलका राय को नहीं पच रहा, अभी तक तक कल तक ये बात छुपाई गई थी कि केस छूट चुका है। कल तक तो रोज चिट्ठी लिखवाई जाती थी उनसे कि लिखिए कि मेरे केस का ट्रायल रुका हुआ है, वो जल्दी से यहाँ आ जाएँ और कांग्रेस पार्टी के नेताओं को चिट्ठी लिखिए और जल्दी से उनको भेजे कि मेरा ट्रायल हो जाए।
हम्म।
जब ये बात मीडिया के सामने हमने कह दिया कि केस छूट गया है, आप अपनी यहाँ उनसे कहिए कि वो अंजना ओम कश्यप के यहाँ अपील दाखिल कर दें, अफजाल अंसारी अपनी फाइल लेके आपके पास आ रहा, आप ही फैसला कर दो।
घूम फिर कर वहीं पहुँचते हैं आप और पूरा माहौल बना रहे हैं मीडिया ट्रायल का, जबकि पहली बार आज ये खबर यहाँ पर कवर हो रही है।
सबूत के आधार पर कोई फैसला होगा कि मनगढ़ंत जो सीडी जो सीडी आप बता रही हैं वो कोर्ट में चलेगी कि
आप, सर आप मेरे नाम से बड़े प्रभावित हैं, बार बार अंजना ओम कश्यप को जज बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमारे दर्शक जो देख रहे हैं वो समझ रहे होंगे सवाल इंसाफ का है। अगर आप पर आरोप किसी राज्य में लगे हुए हैं तो उस राज्य से कतराते रहना अपने आप में कई इशारे करता है। अब तो घर वापसी का दिन आ गया, अब तो हो रही है ना घर वापसी, सुबह चार बजे तक पहुंचेंगे। सवाल इंसाफ का है, इंसाफ जरूरी है, वो अदालतें करेंगी इस देश की। अदालत ने कहा है कि वापस जाइए उसी राज्य में जहाँ पर ये तमाम गंभीर मामले, आपने खुद कहा दो से तीन हीनियस क्राइम से, तो पहुँचना पड़ता है ना।
आप वरिष्ठ पत्रकार हैं, मैं आपका सम्मान कर रहा हूँ, किसी बात का अन्यथा न लीजिए।
मेरे नाम से क्यों इतना प्रभावित है सर?
मैंने आपका नाम लिया, अगर इसमें बेअदबी हो रही है तो मैं माफी चाहता हूं, मैं आपका नाम नहीं लूँगा। नाम लेना, आप उम्र में मुझसे छोटी हैं, मेरी उम्र उनहत्तर साल की है, मैं आपका नाम ले लिया, आपको बेअदबी महसूस हो रही तो मैं नाम नहीं लूँगा। लेकिन हिंदुस्तान के दो चार बड़े एंकरों में एक एंकर है आपका नाम, मैं अब नहीं लूँगा, मुझसे गलती हो गई। तो अगर हमने नाम ले लिया आप उसको बुरा मान लेंगे।
नहीं नहीं, इसमें बुरा मानने का कुछ नहीं, हम तो सिर्फ ये कह रहे थे कि जज की भूमिका आप किसी मीडिया ऑर्गेनाइजेशन को मत बनाइए।